कृषि कानून के विरोध में चल रहे किसान आंदोलन के चलते हरियाणा सरकार ने पंचायत चुनाव न कराने का निर्णय लिया है। आंदोलन से बने वातावरण के ठीक होने के बाद ही चुनाव कराने की बात भी कही गई है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने ये जानकारी मीडिया से रूबरू होते हुए दी है। उन्होंने बताया कि पंचायत चुनाव के लिए अभी वातावरण ठीक नहीं है। दबाव के विषय चले होने से लोकतांत्रिक मूल्यों का हनन होता है। जैसे ही वातावरण ठीक होगा, वैसे ही चुनाव कराएँगे। सीएम ने कहा कि पंचायतों का कार्यकाल 23 फरवरी को खत्म हो चुका है। पंचायतों में प्रशासक लगाए जा चुके हैं। विकास कार्यों में कोई दिक्कत नहीं आने दी जाएगी। वहीं मुख्यमंत्री ने कहा कि विपक्ष किसानों के नाम से राजनीति ना चमकाए। किसान भी राजनीतिक दलों के बहकावे में आकर आंदोलन ना करें। केंद्र सरकार किसानों का हित चाहती है, उनकी आय दोगुना करने में लगी है। उन्होंने कहा कि सड़क पर धरना उचित नहीं, जनता को परेशानी नहीं होनी चाहिए। वर्तमान आंदोलन से जनता के अधिकारों का हनन हो रहा है। ऐसे फरमान जारी नहीं करने चाहिए जिनसे किसानों का नुकसान हो। फसल उजाड़ना व दूध के दाम सौ रुपए करना अनुचित है। उन्होंने कहा कि किसानों को इतना न बहकाएँ कि आर्थिक तौर पर उनका नुकसान हो। फसल अच्छी होगी तो किसान को ही फायदा होगा और उपभोक्ताओं को अच्छा व उचित मूल्य पर खाद्यान्न मिलेगा। दूध जिस दाम पर बेचना है बेचे, लेकिन उसे व्यर्थ ना करें। पहले भी महँगे दामों पर दूध बेचने के वाकया हो चुके हैं। गलत फरमान जारी करने से अच्छा संदेश नहीं जाता। सीएम ने यह भी कहा कि सरकार चुनाव के लिए तैयार है और नई पंचायतों का गठन भी किया जा चुका है। विकास एवं पंचायत विभाग के अनुसार अधिकतर पंचायतों ने प्रशासकों को रिकॉर्ड सौंप दिया है। कुछ पंचायतें रिकॉर्ड देने में आनाकानी कर रही हैं। अगर उन्होंने रिकॉर्ड नहीं सौंपा और जांच में गड़बड़ी पाई गई तो नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी।
अपील करना चाह रहा हूँ। हम देख रहे हैं कि किसान के नाम से ये जो आंदोलन चल रहा है, मैं शब्द प्रयोग कर रहा हूँ किसान के नाम से, क्योंकि सभी किसान इससे सहमत नहीं हैं, लेकिन जितने कर रहे हैं वो भी एक साइजेबल नंबर होने के नाते से एक उन्होंने जो माहौल बनाया हुआ है, उस माहौल में हम चाहते हैं कि धैर्य से इन चीज़ों को उनको समझा कर बताकर बिना किसी फोर्स का उपयोग किए हुए और मामला ठीक हो जाए और काफ़ी सुधार हो भी रहा है। अब वो चीज़ इंटेंसिटी नहीं है जो आज से 26 जनवरी तक थी। 26 जनवरी एक ऐसा मोड़ आया था उसमें कि किसानों को बदनाम कराने में इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। एक बदनामी न केवल देश में, दुनिया में हुई, महसूस भी करते हैं वो लोग। लेकिन अब हमारा कहना है कि शांतिपूर्वक आंदोलन करना ये हर किसी का एक डेमोक्रेटिक राइट है, करें, कोई दिक्कत नहीं।
जनता को परेशानी ना हो, ये हम अपील करते हैं उनको। ये जो सड़क के ऊपर धरना देना ये उचित नहीं है, ये एक प्रकार से दूसरे लोगों के अधिकार का हनन है। अब एक नई जो चीज़ और शुरू कर दी उन्होंने किसानों को बहकाने की कि अपनी खड़ी फसलें हैं उनको उजाड़ दो, या आपके घर में रोजी रोटी के लिए दूध होता है तो दूध को ख़राब कर दो, दूध की कमाई मत करो। तो मेरा अपील है मेरी उनकी कि वो जो आंदोलन ख़त्म होगा नहीं होगा, उन्होंने करना नहीं करना, ये उनका काम है। बैठ करके बातचीत सब हो रही है, हो, हो भी सकती है, कभी भी आए द्वार खुले हैं। लेकिन किसान को इतना ज़्यादा इस सीमा तक ना आगे बहका दें कि उनके आर्थिक नुकसान और ज़्यादा होने शुरू हो जाएं। आखिर एक फसल बुआई होती है, उस फसल की उपज होगी तो किसान का भी लाभ है, कंज्यूमर को भी खाने को मिलेगा, और ख़राब होती है तो कुछ भी नहीं होगा। अल्टीमेटली इससे नुकसान तो किसान का ही है। कोई एक एरिया में इस प्रकार से कुछ होने के कारण से कंज्यूमर को गेहूँ नहीं मिलेगा या बाकी चीज़ें नहीं मिलेगा, ऐसा तो नहीं है। लेकिन जितने लोगों का नुकसान हुआ उनका तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया। इसी प्रकार से दैनिक कमाने वाले, रोजी रोटी वाले बहुत परिवार ऐसे हैं जो दूध रोज़ाना अपनी बिक्री करके अपने घर परिवार को चलाते हैं। अब उसको बेचें, किसी भाव बेचें, हमें दिक्कत नहीं है भाई, आखिर हर किसी को अपना रेट रखने का अधिकार है। सौ रुपया हो चाहे दो सौ रुपया हो चाहे पचास रुपया हो, ये तो डिमांड एंड सप्लाई है। बिकेगा तो बहुत महंगा पहले भी बिका है। सब्जियां हैं, किसान बोता है, वो भी बहुत महंगी बिकती रही हैं, कभी सस्ती होती हैं, जब अबंडेंस हो जाती है चीज़ों की तो बहुत सस्ती भी हो जाती हैं। तो पेरिशेबल आइटम्स हैं, इसका कोई फिक्स रेट होता नहीं है। लेकिन एक फरमान जारी करना कि आप ये रेट इतने में बेचेंगे, इससे नीचे बेचेंगे नहीं, नहीं तो ग्यारह हज़ार रुपये जुर्माना लगेगा, ये उचित नहीं है। तो मैं अपील करता हूँ किसानों को कि इस प्रकार के आह्वान न करें, नहीं तो मैसेज बहुत अच्छा नहीं जाता और कुछ किसानों का नुकसान हो जाता है। जिस किसान का हम सब मिलकर के हित करना चाहते हैं उसका नुकसान करने के लिए ऐसा आह्वान न करें, ये मेरी अपील है।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।